Hello everyone, welcome to this session of Indian history. और आज का जो हमारा लेक्चर है यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करेंगे जो Post Mauryan Period है, यानी कि जो मौर्य काल के बाद का जो समय है उसमें भारत पर जो विदेशी हमले हुए उनको तो देखेंगे कि इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है इंडिया पे। और ये एक छोटा सा टॉपिक होगा और यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और जितना मैं कराऊंगा बस उतना ही आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। सारे लोग यार सेशन को शेयर कर देना और अगर आपको सेशन अच्छा लगे तो आप लाइक भी कर सकते हो। ये मेरे सोशल मीडिया के हैंडल हैं, आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो। दोस्तों थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं इस टॉपिक का। देखो मौर्याज में जब अशोक की डेथ होती है ना तो उसके बाद कोई बहुत बड़ा किंग जो है वो नहीं आता। इसका फायदा कौन उठाते हैं? विदेशी। और लगातार इंडिया में वेस्ट साइड से दोस्तों क्या हो जाता है, विदेशी हमले होना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या हो जाएगा कि ये लोग इंडिया का जो वेस्टर्न पार्ट है वो कैप्चर करते जाएंगे। कौन? विदेशी लोग। इतनी बात आप लोग को समझनी है। अब जब मौर्य पीरियड खत्म हो जाता है तो उसके बाद हम लोग बात करें तो शुंग और कण्व डायनेस्टी भी आते हैं, पर यहाँ पर भी कोई बहुत पावरफुल रूलर जो है वो नहीं आ पाएगा। तो इससे क्या होगा भाई, इससे यही होगा कि जो विदेशी हमले वो लगातार इंडिया पे बढ़ते चले जाएंगे। और अल्टीमेटली हम लोगों ने ये भी देख लिया था कि साउथ में क्या हो जाएगा, एक सातवाहन अंपायर बनेगा जो दोस्तों कण्व डायनेस्टी को खत्म करके पूरा का पूरा बात करेंगे जो मगध है वो खत्म कर देगा। तो इससे ये बनेगा कि भाई इस एरिया में सातवाहन डायनेस्टी आ जाएगी और ये जो पूरा वेस्टर्न वाला जो ये इलाका है यहाँ पर हम लोग बात करेंगे तो जो विदेशी लोग हैं वो लोग इंडिया का जो एरिया है वो कैप्चर कर लेंगे, ठीक है। तो गाइस हम लोग बात करेंगे तो बेसिकली फोर टाइप्स के लोग हैं, तो इनको हम लोग को यहाँ पे पढ़ना है। पर मैं आप लोग को बोलूंगा जितना मैं बताऊं बस उतना ही पढ़ना, उतना ही ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। दोस्तों एक वो लोग हैं जो यूनान से आए हैं, लेकिन ये क्या करेंगे, इंडिया वाले जो एरिया है वहां पे रहने लगेंगे और यहाँ के कल्चर को भी अपना लेंगे, ठीक है। तो इनको बोलेंगे indogreek. तो देखो यहाँ पे indogreek किंगडम भी लिखा हुआ है, है ना। बाद में आगे चल करके यहाँ पे शका आएंगे, फिर पार्थियंस पहलवास भी आएंगे, फिर kushan भी आएंगे। और दोस्तों मैं बात करूं जो indogreek ना जिस एरिया से आए थे उस एरिया का नाम था बैक्टीरिया, इसलिए indogreek को बैक्टीरियन भी बोलते हैं। चलिए अब हम लोग सेशन में आगे बढ़ेंगे और एक एक करके शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों indogreek जो लोग बैक्टीरिया नाम की जगह से आए थे इनको हम लोग बैक्टीरियन के नाम से भी जानते हैं। इनके बारे में जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि भारत में सबसे पहले गोल्ड कॉइन, सोने के सिक्के किन राजाओं ने चलाए थे। तो अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग को याद रखना है भाई ये कोई और नहीं थे, ये थे indogreek या फिर बैक्टीरियन। अब बात करेंगे जो इनका सबसे महानतम राजा था, जो ग्रेटेस्ट किंग था, बस उसी को आप लोग को पढ़ना है। उसका नाम था दोस्तों मिलिंद, जिसको मिलिंदर के नाम से भी जाना जाता है, और उसने रूल किया था 165 से लेकर के 145 बीसी तक। अब दोस्तों ये कन्वर्ट होना चाहता है कौन से धर्म में, बुद्धिज्म। तो इस चीज के लिए इसने बुलवाया एक मॉन्क को, एक भिक्षु को, और उसने बौद्ध धर्म के बारे में बहुत सारा कन्वर्सेशन किया, बहुत सारा डिस्कशन किया। और वो मॉन्क कौन था, उस मॉन्क का नाम था नागसेना, जिसको nagarjuna भी कहते हैं। यानी कि नागसेना का एक और नाम nagarjuna भी है, लेकिन याद रखना इसका ये जो नागसेना है इसी को nagarjuna कहते हैं। एक और आएगा आपको kanishk के समय में, तो उसको आप यहाँ पे कंफ्यूज मत करना। फिलहाल आप इतना समझो ये जो नागसेना इसी को nagarjuna भी बोलेंगे। और इसका टाइम पीरियड देखो 165 से लेकर के 145 बीसी है, ठीक।
अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो इसने पूरा का पूरा कन्वर्सेशन किया, डिस्कशन किया, बहुत कुछ पूछा। तो जो पूरा का पूरा जो डिस्कशन हुआ ना, इसके ऊपर नागसेना ने एक बुक लिख दी और इस बुक का नाम था milindpanho. ये क्वेश्चन आता है भाई कि milindpanho के ऑथर कौन है, तो नागसेना या फिर nagarjuna. और आप लोग के लिए होमवर्क है कि आप लोग मुझे दोस्तों कमेंट में बताओगे, क्या बताओगे बताओ कि भाई जो milindpanho है वो कौन सी लैंग्वेज में। milindpanho मतलब मिलिंद के प्रश्न, ठीक है, तो मिलिंद या फिर मिनिंदर। एक और बात दोस्तों, ये लोग इंडिया में जो आर्ट लेकर के आते हैं, कौन लोग, indogreek, उसको हम लोग गांधार आर्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, गांधार आर्ट। गांधार आर्ट में क्या होता था, अगर हम बात करने की कोशिश करें तो इसमें ना जो भी ये लोग क्या करेंगे दोस्तों, जो थीम रखेंगे वो इंडियन रखेंगे। थीम कैसे रखेंगे, इंडियन रखेंगे, लेकिन उसको बनाने का जो स्टाइल रहेगा वो कैसा रहेगा भाई, वो ग्रीक रहेगा। तो उसी को गंधार आर्ट भी बोलते हैं और इसको ग्रेको बुद्धिस्ट आर्ट भी बोल देते हैं या फिर indogreek आर्ट भी बोल देते हैं। तो गांधार आर्ट की शुरुआत किसने की थी, indogreek लोगों ने की थी, ठीक है। अगली बात, इससे ज्यादा आप लोग indogreek के बारे में मत पढ़ना। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के और milindpanho बुक के ऑथर कौन थे। अगला दोस्तों, उसके बाद इंडिया में आएंगे शक लोग। जो लोग हम बात करेंगे इनको शकास भी बोलेंगे। ये इन्हें दोस्तों लोग बात करेंगे, ये शेथियंस ट्राइब से बिलोंग करते हैं और ये ट्राइब कहाँ की, सेंट्रल एशिया की। कोई नहीं पूछ रहा आपसे। इंडिया में आने के बाद ये लोग पांच पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे। जैसे कि मैं बात करूं, कुछ लोग दोस्तों रहेंगे ये आपके मथुरा में, ठीक है, कुछ लोग आप में चले जाएंगे कहाँ पे, गुजरात में जो कच्छ रीजन है वहाँ पर चले जाएंगे। कुछ गाइस हम बात करेंगे जो इंडिया का पंजाब है वहाँ पर, कुछ के बारे में लोग बात करेंगे तो उज्जैन, और कुछ हम बात करेंगे दोस्तों तो तक्षशिला। तो इस प्रकार से ये पांच पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। अब दोस्तों शकाओं में ना एक राजा हुआ जिसका नाम था चस्टन। क्या नाम था, चस्टन। और चस्टन नाम के राजा ने एक कैलेंडर बनाया जिस कैलेंडर का नाम था शक कैलेंडर। ये शक लोग हैं तो कैलेंडर का नाम क्या हुआ, शक कैलेंडर कहलाया या फिर saka era कहलाया। ये बात आप लोग बहुत ध्यान से समझना। तो चेस्टन नाम के राजा ने शुरू किया था शक कैलेंडर। और चेस्टन नाम का राजा है जो दोस्तों, ये कहाँ से रूल करता था, ये गुजरात में कच्छ से रूल करता था। अब आप लोग को भी आगे में जाकर के पढ़ाऊंगा kanishk. तो हुआ क्या, ये जो चस्टन ने जो कैलेंडर बनाया था ना, इसको आप बोल सकते हो री इंट्रोड्यूस किया था किसने, kanishk ने। और kanishk ने इसको ज्यादा फेमस कर दिया था। तो एक क्वेश्चन आएगा अभी कि saka era किसने शुरू किया, तो हम लोग आंसर देते हैं kanishk. पर सच्चाई ये है कि इसको शुरुआत करने वाला राजा कौन था, चेस्टन। तो अगर ये क्वेश्चन है तो भी आप लोग को पता होना चाहिए कि भाई चेस्टन ने स्टार्ट किया था saka era, क्योंकि यही तो शक है, और kanishk ने इसको बहुत ज्यादा फेमस कर दिया था और री इंट्रोड्यूस किया था। मतलब जिस साल जो kanishk राजा बना था उस साल से इसको दोबारा से शुरू करवाया था। kanishk राजा कब बनेगा, 78 एडी में, ठीक है गाइस। तो ये पॉइंट आप लोग को समझ में आ रहा होगा। और अभी मैं जब kanishk में पहुंचूंगा आज ही तो आपको और क्लियर करूंगा। और यही जो शक कैलेंडर है, शक संवत है, ये आगे जाकर के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल कैलेंडर भी बना।
अगली बात दोस्तों, बात करेंगे शकाओं का जो सबसे ग्रेटेस्ट किंग था, जो महानतम राजा था, उसका नाम क्या था? रुद्रदमन। और इसने 150 एडी के आसपास जूनागढ़ का इंस्क्रिप्शन लिखवाया था, किसमें? प्योर संस्कृत में। और ये इसमें जिक्र भी करता है किसका? चंद्रगुप्त मौर्य का। और आप लोग को याद करो, मैंने सुदर्शना लेक के बारे में पढ़ाया था कि सुदर्शना लेक जिसको चंद्रगुप्त मौर्य ने बनवाया था, यहाँ पर बात करेंगे जो रुद्रदमन है उसने उसको रिबिल्ड किया था और उसने ये भी लिखवाया इस इंस्क्रिप्शन में कि भाई जिस लेक को चंद्रगुप्त मौर्य ने बनवाया था मैंने उसको रिपेयर करवाया या फिर रिबिल्ड कराया। जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन कहाँ पर मिलेगा भाई? ये आपको गुजरात में मिलेगा। ठीक है गाइस, तो इतनी बात आप लोगों को क्लियर हो जानी चाहिए। आगे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि 57 बीसी में भी पता है क्या हुआ था? उज्जैन का जो राजा था विक्रमादित्य, उसने शकाओं को हराया था और उसने एक कैलेंडर इशू किया था विक्रम एरा या फिर विक्रम संवत। ठीक है, ये बात आप लोग यहाँ पे याद रख लेना। और आगे जाकर के अभी मैं आपको बताऊंगा kanishk जो है 78 एडी में दोबारा से स्टार्ट करेगा क्या? शक कैलेंडर। तो अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए सका कैलेंडर में और विक्रम संवत में कितने साल का डिफरेंस है, तो 135 ईयर्स का। और आगे चल करके दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि 319 एडी में गुप्ता कैलेंडर स्टार्ट हुआ था। तो गुप्ता कैलेंडर और शका कैलेंडर में कितना डिफरेंस है, तो 241 ईयर्स का। तो ये सब आप लोग को यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान में रखना है। ठीक है, तो ये बैकग्राउंड जो मैं आपको बताता जा रहा हूँ, पर इसको आपको समझना है। इतना ही दोस्तों आप लोग को शका के बारे में पढ़ना है, इससे ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। और अभी जब kanishk कराऊंगा तो शका वाला जो डाउट है वो आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे पार्थियंस या फिर पहलवास। सबसे पहले बात ये कहाँ से आए थे? ये पर्शिया से आए थे, यानी कि फारस से। इनका महानतम राजा कौन था? तो इनके महानतम राजा का नाम था गेंडोफेर्नेस, नाम इंपॉर्टेंट है। ये कब से कब तक रूल कर रहा था बस देख लो, 19 से लेकर के 45 एडी। एग्जाम में इसका टेन्योर नहीं पूछा जाएगा, बस इस किंग का नाम याद रखना। और इसी राजा के समय इंडिया में एक व्यक्ति आया था दोस्तों जिसका नाम था सेंट थॉमस, और ये इंडिया में क्रिश्चियनिटी यानी कि ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए आया था। तो ये क्वेश्चन आता है सेंट थॉमस जो कि भारत में ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए आया था, वो कौन से राजा के समय में आया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा गेंडोफर्नेस। तो इतना ही याद रखेंगे आप पार्थियंस में, दूसरी में बात करूँ शक में, और बात करेंगे indogreek. अब सबसे इंपॉर्टेंट आ जाते हैं दोस्तों कौन? kushan. तो दोस्तों मैं kushan डायनेस्टी के बारे में बात करूंगा तो ये लोग जिस ट्राइब से, जिस कबीले से बिलोंग करते हैं, उस कबीले का नाम क्या है? यूची या फिर तोचेरियन। और ये कबीला कहाँ का है भाई? ये कबीला है चाइना का। और आज तक मैं बताऊं ये क्वेश्चन आया नहीं। तो ये इनका जो ट्राइब है, ये इनका जो ट्राइब है यूची या फिर तोचेरियन, कहाँ का है दोस्तों? चाइना का। इतनी बात हमारी एकदम यहाँ पे क्लियर हो जाती है। अब इनका जो फाउंडर है उस फाउंडर का नाम क्या है भाई? कुजुल कटफिसस।
कुजुल कटफिसस। और इस कुजुल कटफिसस को ही कटफिसस वन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और kushan डायनेस्टी के बारे में एक पॉइंट याद कर ले, क्वेश्चन आया कि kushan लोग सबसे ज़्यादा किस चीज़ के लिए फेमस हैं, तो याद रखो ये लोग अपने आर्ट के लिए फेमस है। इन्होंने कला का बहुत प्रचार प्रसार किया और इनके समय में कला बहुत आगे बढ़ी भी। अब अगला किंग है विम कडफिसस, जो कि इसका बेटा है। इसको रियल फाउंडर माना जाता है और ये जो शैविज्म है, जो शैव है, उस चीज़ को ये फॉलो करता है, ठीक है। और दोस्तों इसने बहुत बड़ी संख्या में सोने के सिक्के इशू कराए और उसमें मार्क किया गया था ट्राइडेंट। ट्राइडेंट का मतलब क्या होता है? त्रिशूल। और त्रिशूल किससे संबंधित है? लॉर्ड शिवा से। तो ये आपका दोस्तों है कडफिसस टू, इसी को बोल देते हैं कडफिसस टू, जो कि रियल फाउंडर था किसका भाई? kushan डायनेस्टी का। तो kushan डायनेस्टी चाइना से आई है। अब बात करेंगे दोस्तों इनका सबसे इंपॉर्टेंट राजा जो हमारे एग्जाम में आएगा, उसका नाम है kanishk. दोस्तों kanishk किंग बना है 78 एडी में और इसी साल इसने जो saka era है, जो शक संवत है, उसको री इंट्रोड्यूस कर दिया। मतलब चेस्टन ने तो पहले इसको बनाया था लेकिन वो ज़्यादा इस्तेमाल में आया नहीं था, क्योंकि चेस्टन कोई बहुत बड़ा राजा नहीं हुआ, ठीक है। अब जब kanishk राजा हुआ तो उसने क्या किया, जिस साल वो बना उस साल से उसने दोबारा से शुरुआत करी किसकी, उसी कैलेंडर की। तो वो कैलेंडर इसी कारण से शक संवत ही कहलाया, लेकिन उसको कब से माना गया, जब से kanishk ने उसको इशू किया। तो शक संवत दोस्तों किसने इशू किया, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आपको ऑप्शन में kanishk ही आएगा और आप लोग यही लगा करके आ जाना, ठीक है। अब दोस्तों लोग बात करेंगे ये ग्रेटेस्ट किंग कहलाएगा, पर अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए भाई कि रियलिटी में किसने चालू किया था, तो वो चेस्टन था। तो ये बात करें दोस्तों कुषाणों का सबसे महानतम राजा था। इसकी मुख्य कैपिटल थी पेशावर, जिसको पहले पुरुषपुर के नाम से जानते थे, और आज की डेट में कहाँ पर है दोस्तों, पाकिस्तान में। ये पॉइंट भी हमारा एकदम क्लियर हो जाना चाहिए। और इसकी दूसरी कैपिटल दोस्तों कहाँ पे थी, मथुरा। और आपको बता देता हूँ कि मथुरा में दोस्तों इसकी एक मूर्ति भी है जिसमें kanishk का सर कटा हुआ है आज भी। हुआ क्या था, साउथ के कुछ राजा थे जो इससे बहुत ज़्यादा चिढ़ते थे और ये था पुरुषपुर में, तो इसकी मूर्ति को आकर के यहाँ पे लोगों ने काट भी दिया था। ये भी मैं आपको बताना चाह रहा था, तो ये पॉइंट भी आप लोग यहाँ पे ध्यान में रख लेना। आगे दोस्तों लोग बात करेंगे तो आर्ट के बारे में। इसने दो फॉर्म ऑफ स्कूल की बात की। एक तो था दोस्तों आपका गंधार स्कूल ऑफ आर्ट, इसको बहुत बढ़ावा दिया, जिसमें क्या था, थीम किसका था भाई, थीम था इंडियन। जैसे कि यहाँ पे देख लो थीम क्या है, बुद्धा। बुद्धिज्म कहाँ से शुरू हुआ था, इंडियन से। और जो स्टाइल थी दोस्तों, जो स्टाइल थी वो कैसी थी, ग्रीक थी। तो मतलब भगवान बुद्ध को भी इन लोगों ने यहाँ पे ग्रीक ही दिखाया था। और ये अफगानिस्तान वाले एरिया में ज़्यादा प्रचलित था, तो ये व्हाइट स्टोन में बनाते थे और इसी को बोलते थे गंधार स्कूल ऑफ आर्ट। और गाइस हम लोग बात करेंगे जो दूसरा स्कूल है मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट, यहाँ पर क्या करते थे लोग, रेड स्टोन का इस्तेमाल करते थे, ठीक है ना, यहाँ पर रेड स्टोन का इस्तेमाल करते थे। तो बात करेंगे गंधार स्कूल ऑफ आर्ट में व्हाइट स्टोन का यूज हो रहा था और मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट में रेड स्टोन का। भले इसकी जो शुरुआत है हम लोग बात करेंगे indogreek के समय में हुई, लेकिन दोस्तों इसको अपने पीक पर पहुंचाया था किसने, kanishk ने। और आपको पता है kanishk पहला किंग था जिसने महायान बुद्धिज्म को क्या किया था भाई, एक्सेप्ट किया था, यानी कि जो मूर्ति कला है उसको इसी ने बढ़ावा दिया था भाई।
अगली बात दोस्तों हम लोग यहाँ पे करने की कोशिश करते हैं, इसके कोर्ट का पोएट कौन था, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका राजकवि कौन था, अश्वघोष। इसने दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक लिखी बुद्ध चरित्र, और ये कौन सी लैंग्वेज में, संस्कृत में लिखी गई है। और ये गौतम बुद्ध की क्या है दोस्तों, बायोग्राफी है, गौतम बुद्ध की बायोग्राफी, ये भी याद रखो आप लोग। और आपको याद ही होगा दोस्तों, ये जो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल थी, इसमें ये जो अश्वघोष है ये क्या था भाई, ये वाइस चेयरमैन था, है ना। और अगर हम बात करेंगे फोर्थ बुद्धिस्ट जो काउंसिल है उसका चेयरमैन कौन था, क्योंकि ये भी क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में। तो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल जो kanishk के समय में हुई थी कुंडलवन कश्मीर में, इसका चेयरमैन था दोस्तों वासुमित्र। ये वाला एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कई बार, वासुमित्र। और वाइस चेयरमैन कौन था भाई, अश्वघोष। चलिए अगली बात, इसके इसके कोर्ट का फिजिशियन यानी कि राजवैद्य कौन था, चरक। और चरक की बुक थी दोस्तों चरक संहिता। और आप लोग को बिल्कुल ध्यान में रखना है भाई, ये किस चीज़ की बुक है भाई, तो ये मेडिसिन की बुक है, बेसिकली आयुर्वेद से रिलेटेड है। इसके दरबार में दोस्तों एक nagarjuna नाम का व्यक्ति रहेगा जिसको इंडियन आइंस्टीन के नाम से जाना जाएगा। जब अपन बोलते हैं equals to M C square, ऐसा बोलते हैं कि जो nagarjuna थे उन्होंने उसकी खोज पहले ही कर ली थी, तो इनको इंडियन आइंस्टीन के नाम से जानते हैं। हालांकि दोस्तों लोग बात करें उल्टा होना चाहिए, बट हमारी गुलामी का ये हमको हर्जाना चुकाना पड़ता है, ठीक है। अब दोस्तों पहला किंग था जिसने महायान बुद्धिज्म को क्या किया भाई, फॉलो किया। आगे बात करें दोस्तों तो इसने चाइना पे हमला किया, पर चाइना का एक जर्नल था जो बहुत ही पेन का यूज़ करता था और चाय पीता था, तो उसका नाम हो जाएगा पेन चाओ, याद करने के लिए बता रहा हूँ। तो जो पेन चाओ नाम का जो व्यक्ति था ना दोस्तों, इसने हरा दिया था किसको, kanishk को। पर kanishk ने हिम्मत नहीं आ रही, kanishk ने फिर हमला किया और वहां का जो किंग था जिसका नाम था हान होती, फिर फाइनली इसको हरा दिया। और हान होती कौन सी डायनेस्टी का था, हान डायनेस्टी का था। तो हान होती को इसने हराया, पर पहले इसके जनरल से हारा था। ये बात भी आप लोग यहाँ पे याद रख लेना। और जब इसने चाइना के किंग को हराया ना, तो उसके बाद इसने आ, सिल्क जो रूट है, अभी मैं आपको आगे शो करूंगा, उस पर कब्जा कर लिया। तो पेन चाओ ने इसको हराया था, ये बात आपके एग्जाम में आ सकता है भाई। अगली बात दोस्तों याद रखना, ये आपके लिए एकदम नया होगा। 81 एडी की बात है, सारनाथ में इसने एक इंस्क्रिप्शन बनवाया जिसको बोलते हैं बुद्धा इंस्क्रिप्शन। और यहाँ पर जिस बुद्ध को बनाया के बारे में लिखा गया वो थे मैत्री, और ऐसा माना जाता है भगवान बुद्ध का अगला अवतार मैत्री होंगे, ठीक है। और 81 एडी किसके हिसाब से भाई, ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से। तो जो kanishk का कैलेंडर जो इशू तो हो गया, लेकिन सारी हिस्ट्री हम लोग ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। और अगर बात करेंगे 81 एडी को आप सका कैलेंडर में क्या बोलोगे, तो ये थर्ड ईयर ही होगा ना, क्यों बताओ, 78 एडी में स्टार्ट हुआ था तो 81 एडी मतलब प्लस थ्री है कि नहीं। तो इतनी बात आप लोग को मेरे ख्याल से अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है गाइस। चलिए, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है सारनाथ का बुद्धा इंस्क्रिप्शन।
चले तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि हान होती को हराने के बाद इसने क्या किया था, सिल्क रूट जो है उसको कब्जा कर लिया था। ये देखो, ये जो आप आज ब्लू लाइन से देख रहे हो ना, जो ब्लू कलर से आप देख रहे हो, ये ये हम नया बना रहे हैं, इसको मैरीटाइम सिल्क रूट बोला जा रहा है, ठीक है ना। ये ओल्ड वाला ये है, ये जो ज़मीन से चल रहा था ये ये पूरा, ये यहाँ पर आप लोग देखोगे ये पूरा का पूरा इंडिया चाइना को कनेक्ट करता हुआ ये कहाँ जा रहा है भाई, ये जा रहा है यूरोप की तरफ, है ना। ये ये पूरा आ गया। ये बेसिकली क्या है, ये यहाँ पे आप टर्की पहुँच चुके हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे जो पूरा का पूरा जो सिल्क रूट है इसको अपने कब्जे में कर लिया था किस व्यक्ति ने, kanishk ने। और kanishk के समय में ही दोस्तों एक व्यक्ति था जिसने पूरे वर्ल्ड में सबसे पहले सर्जरी के बारे में बात की थी और उस बुक का नाम था सुश्रुत संहिता। और ये बुक है किसकी दोस्तों, सर्जरी की। तो अगेन सुपर इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो गाइस आप लोग बताना कमेंट में ये लेक्चर कैसा था। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। सारे लोगों को यार अगर सेशन अच्छा लगे तो इसको शेयर ज़रूर करेंगे। Thank you.